Good morning friends, welcome to shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है, जहां आपको मिलता है प्रतिदिन फोर डिक्टेशन, सत्तर शब्द प्रति मिनट, अस्सी शब्द प्रति मिनट, नब्बे शब्द प्रति मिनट और सौ शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। तो आपकी स्पीड जितनी भी हो, आप अपने स्पीड के अकॉर्डिंग इस डिक्टेशन को लिख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सत्तर शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। और चलिए outlines के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसकी outlines आपको हमारे Telegram ग्रुप या WhatsApp ग्रुप में प्रोवाइड करा दी जाती है। तो अगर आप हमारे Telegram ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें या फिर डायरेक्ट सर्च करें आप shorthand helpline या फिर Steno Helpline. और अगर यूट्यूब से जुड़ना चाहते हैं तो आप आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसकी ये आउटलाइन आपको भेज दी जाती है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अगर outlines देखना हो तो आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं या फिर आप Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको ये outlines एंड पीडीएफ टाइम पर प्रोवाइड करा दी जाती है। तो चलिए बढ़ते हैं हम डिक्टेशन की तरफ, जो कि है सत्तर शब्द प्रति मिनट। और हाँ, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते रहें। सत्तर शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। कोरोना आपदा के रूप में मानव सेहत के लिए सबसे बड़े संकट से जूझते डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों पर हमले के साथ ही उनसे बुरे बर्ताव की जैसी घोर लज्जास्पद घटनाएं सामने आ रही हैं। उन्हें देखते हुए कानूनी प्रावधानों को सख्त करने के अलावा और कोई उपाय नहीं रह गया है। केंद्र सरकार ने महामारी अधिनियम में संशोधन करने के लिए अध्यादेश लाने का फैसला करके एक सही कदम उठाया। ऐसे किसी कदम की आवश्यकता इसलिए बढ़ गई थी क्योंकि एक तो इन घटनाओं के चलते दुनिया भर में देश की बदनामी हो रही थी और दूसरे अपने पर हमले से हैरान परेशान डॉक्टर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के बैनर तले विरोध दर्ज कराने की तैयारी कर रहे थे।
सरकार के कदम को देखते हुए उन्होंने अपने विरोध को तो स्थगित कर दिया, लेकिन केवल इतने से संतुष्ट नहीं हुआ जा सकता कि संशोधित महामारी अधिनियम में चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों पर हमले के दोषियों के खिलाफ सजा के साथ जुर्माने का भी प्रावधान किया गया है। दुष्ट तत्वों को सही सबक तब मिलेगा जब उनके दुराचरण के लिए उन्हें कठोर दंड का भागीदार बनाया जाएगा। एक ऐसा माहौल बनाने की ज़रूरत है जिससे डॉक्टरों, स्वास्थ्यकर्मियों और साथ ही सफाई कर्मियों के खिलाफ हिंसा और अभद्रता कर रहे तत्व भय खाएं। ऐसा माहौल तभी बनेगा जब राज्य सरकारें ऐसे तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई को लेकर अतिरिक्त सतर्क रहेंगी। उन्हें अपनी कार्रवाई से यह संदेश देना ही होगा कि डॉक्टरों, स्वास्थ्यकर्मियों, सफाई कर्मियों के साथ पुलिस पर हमले को किसी भी कीमत पर सहन नहीं किया जाएगा। कोरोना के खिलाफ जंग में असहयोग और अभद्रता करने पर आमादा तत्वों का दुस्साहस कितना बढ़ा हुआ है, यह इससे पता चलता है कि वे पुलिस पर भी हमला करने से बाज नहीं आ रहे हैं। वे पुलिस पर तब हमला कर रहे हैं जब वह उनकी मदद के लिए उन तक पहुंच रही है। इंदौर, मुरादाबाद के साथ कुछ अन्य शहरों में डॉक्टरों के साथ पुलिस पर हमले की घटनाओं को किसी गलतफहमी का परिणाम मानना एक भूल ही होगी। ये घटनाएं तो किसी सुनियोजित दुष्प्रचार का हिस्सा जान पड़ती है। इस दुष्प्रचार को रोकने की जितनी जिम्मेदारी शासन प्रशासन की है, उतनी ही समाज की भी। निसंदेह जागरूकता की कमी असामान्य आचरण का कारण बन सकती है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि डॉक्टरों और पुलिस पर हमला किया जाए। पुलिस पर हमला तो कानून के शासन पर आघात है। पुलिस को निशाना बनाने का मतलब है कानून के शासन को छिन्न भिन्न करना। महामारी अधिनियम में संशोधन सर्वथा उचित है, लेकिन उन कारणों का निवारण भी जरूरी है जिनके चलते कानून के शासन की हेठी होती है। सत्तर शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है अस्सी शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अस्सी शब्द प्रति मिनट। और हाँ, जो लोग हैप्पी stenography के मेंबर्स हैं वो इस डिक्टेशन को लिखें, लिख करके टाइप करके अपना रिजल्ट देख पाएंगे, यानी कि वो जो आ, हमारी वेबसाइट से जुड़े हुए हैं वो इस डिक्टेशन को भी लिख सकते हैं। जो डिक्टेशन हम दे रहे हैं वो तो लिखेंगे ही, इसके अलावा इस डिक्टेशन को भी एक्स्ट्रा उसमें अपडेट कर दिया जाता है, तो आप इसकी भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप अब हम अस्सी शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद। स्टार्ट। कोरोना आपदा के रूप में मानव सेहत के लिए सबसे बड़े संकट से जूझते डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों पर हमले के साथ ही उनसे बुरे बर्ताव की जैसी घोर लज्जास्पद घटनाएं सामने आ रही हैं। उन्हें देखते हुए कानूनी प्रावधानों को सख्त करने के अलावा और कोई उपाय नहीं रह गया था। केंद्र सरकार ने महामारी अधिनियम में संशोधन करने के लिए अध्यादेश लाने का फैसला करके एक सही कदम उठाया। ऐसे किसी कदम की आवश्यकता इसलिए बढ़ गई थी क्योंकि एक तो इन घटनाओं के चलते दुनिया भर में देश की बदनामी हो रही थी और दूसरे अपने पर हमले से हैरान परेशान डॉक्टर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के बैनर तले विरोध दर्ज कराने की जिम्मेदारी कर रहे थे। सरकार के कदम को देखते हुए उन्होंने अपने विरोध को तो स्थगित कर दिया, लेकिन केवल इतने से संतुष्ट नहीं हुआ जा सकता कि संशोधित महामारी अधिनियम में चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों पर हमले के दोषियों के खिलाफ सजा के साथ जुर्माने का भी प्रावधान किया गया है। दुष्ट तत्वों को सही सबक तब मिलेगा जब उनके दुराचरण के लिए उन्हें कठोर दंड का भागीदार बनाया जाएगा। एक ऐसा माहौल बनाने की ज़रूरत है जिससे डॉक्टरों, स्वास्थ्य कर्मियों और साथ ही सफाई कर्मियों के खिलाफ हिंसा और अभद्रता कर रहे तत्व भय खाएं। ऐसा माहौल तभी बनेगा जब राज्य सरकारें ऐसे तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई को लेकर अतिरिक्त सतर्क रहेंगी। उन्हें अपनी कार्रवाई से यह संदेश देना ही होगा कि डॉक्टरों, स्वास्थ्यकर्मियों, सफाई कर्मियों के साथ पुलिस पर हमले को किसी भी कीमत पर सहन नहीं किया जाएगा। कोरोना के खिलाफ जंग में असहयोग और अभद्रता करने पर आमादा तत्वों का दुस्साहस कितना बढ़ा हुआ है, यह इससे पता चलता है कि वे पुलिस पर भी हमला करने से बाज नहीं आ रहे हैं। वे पुलिस पर तब हमला कर रहे हैं जब वह उनकी मदद के लिए उन तक पहुंच रही है। इंदौर, मुरादाबाद के साथ कुछ अन्य शहरों में डॉक्टरों के साथ पुलिस पर हमले की घटनाओं को किसी गलतफहमी का परिणाम मानना एक भूल ही होगी। ये घटनाएँ तो किसी सुनियोजित दुष्प्रचार का हिस्सा जान पड़ती हैं। इस दुष्प्रचार को रोकने की जितनी जिम्मेदारी शासन प्रशासन की है, उतनी ही समाज की भी। निसंदेह जागरूकता की कमी असामान्य आचरण का कारण बन सकती है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि डॉक्टरों और पुलिस पर हमला किया जाए। पुलिस पर हमला तो कानून के शासन पर आघात है। पुलिस को निशाना बनाने का मतलब है कानून के शासन को छिन्न भिन्न करना। महामारी अधिनियम में संशोधन सर्वथा उचित है, लेकिन उन कारणों का निवारण भी जरूरी है जिनके चलते कानून के शासन की हेठी होती है। अस्सी शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है नब्बे शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। और रही बात पीडीएफ और outlines की, तो outlines का बहुत बार हमने कह दिया और बहुत बार कहते आ रहे हैं कि outlines एंड पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप में प्रोवाइड करा दिया जाता है और व्हाट्सएप पे भी प्रोवाइड करा दिया जाता है। जुड़ने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना है, वहाँ पे Telegram लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर ज्वाइन नहीं हो पा रहे हैं तो डायरेक्ट सर्च करें Telegram में Steno Helpline या shorthand helpline, दोनों में से किसी ग्रुप में आप जुड़ सकते हैं। और WhatsApp ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो वन से लेकर टेन ग्रुप बने हुए हैं, उसमें जो भी ग्रुप खाली हो आप उसमें जुड़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब हम नब्बे शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद। उसके पहले वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। स्टार्ट। कोरोना आपदा के रूप में मानव सेहत के लिए सबसे बड़े संकट से जूझते डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों पर हमले के साथ ही उनसे बुरे बर्ताव की जैसी घोर लज्जास्पद घटनाएँ सामने आ रही हैं। उन्हें देखते हुए कानूनी प्रावधानों को सख्त करने के अलावा और कोई उपाय नहीं रह गया था। केंद्र सरकार ने महामारी अधिनियम में संशोधन करने के लिए अध्यादेश लाने का फैसला करके एक सही कदम उठाया। ऐसे किसी कदम की आवश्यकता इसलिए बढ़ गई थी क्योंकि एक तो इन घटनाओं के चलते दुनिया भर में देश की बदनामी हो रही थी और दूसरे अपने पर हमले से हरे हैरान परेशान डॉक्टर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के बैनर तले विरोध दर्ज कराने की तैयारी कर रहे थे। सरकार के कदम को देखते हुए उन्होंने अपने विरोध को तो स्थगित कर दिया, लेकिन केवल इतने से संतुष्ट नहीं हुआ जा सकता कि संशोधित महामारी अधिनियम में चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों पर हमले के दोषियों के खिलाफ सजा के साथ जुर्माने का भी प्रावधान किया गया है। कुछ दुष्ट तत्वों को सही सबक तब मिलेगा जब उनके दुराचरण के लिए उन्हें कठोर दंड का भागीदार बनाया जाएगा। एक ऐसा माहौल बनाने की ज़रूरत है जिससे डॉक्टरों, स्वास्थ्य कर्मियों और साथ ही सफाई कर्मियों के खिलाफ हिंसा और अभद्रता कर रहे तत्व भय खाएं। ऐसा माहौल तभी बनेगा जब राज्य सरकारें ऐसे तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई को लेकर अतिरिक्त सतर्क रहेंगी। उन्हें अपनी कार्रवाई से यह संदेश देना ही होगा कि डॉक्टरों, स्वास्थ्यकर्मियों, सफाई कर्मियों के साथ पुलिस पर हमले को किसी भी कीमत पर सहन नहीं किया जाएगा। कोरोना के खिलाफ जंग में असहयोग और अभद्रता करने पर आमादा तत्वों का दुस्साहस कितना बढ़ा हुआ है, यह इससे पता चलता है कि वे पुलिस पर भी हमला करने से बाज नहीं आ रहे हैं। वे पुलिस पर तब हमला कर रहे हैं जब वह उनकी मदद के लिए उन तक पहुंच रही है। इंदौर, मुरादाबाद के साथ कुछ अन्य शहरों में डॉक्टरों के साथ पुलिस पर हमले की घटनाओं को किसी गलतफहमी का परिणाम मानना एक भूल ही होगी। ये घटनाएं तो किसी सुनियोजित दुष्प्रचार का हिस्सा जान पड़ती हैं।
इस दुष्प्रचार को रोकने की जितनी ज़िम्मेदारी शासन प्रशासन की है, उतनी ही समाज की भी। निसंदेह जागरूकता की कमी असामान्य आचरण का कारण बन सकती है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि डॉक्टरों और पुलिस पर हमला किया जाए। पुलिस पर हमला तो कानून के शासन पर आघात है। पुलिस को निशाना बनाने का मतलब है कानून के शासन को छिन्न भिन्न करना। महामारी अधिनियम में संशोधन सर्वथा उचित है, लेकिन उन कारणों का निवारण भी जरूरी है जिनके चलते कानून के शासन की हेठी होती है। नब्बे शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है सौ शब्द प्रति मिनट के अंतिम डिक्टेशन की। ऐसे प्रतिदिन आपको डिक्टेशन मिल सके इसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलिए। और रही बात फ़ॉन्ट की, तो ये हमारा फ़ॉन्ट भी अच्छा है और दिख भी अच्छे से रहा है। तो जिन लोगों में क्लियर नहीं दिख रहा है, उनका नेटवर्क सही नहीं है, या फिर उनके में फ़ॉन्ट नहीं है, या फिर उनके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम है, क्योंकि हमें ये नहीं पता कि उनको क्यों नहीं दिख रहा है अच्छे से। तो इसका ये फ़ॉन्ट भी क्लियर है, सब कुछ अच्छा है और पीडीएफ भी भेज दी जाती है, इसका कोई चार्ज भी नहीं लिया जाता है। तो आप बेफिजूल की बातें ना करते हुए आप अपनी स्टडी पे ज़्यादा ध्यान देते तो वो ज़्यादा बेटर होता। खैर चलिए स्टार्ट करते हैं। सौ शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। कोरोना आपदा के रूप में मानव सेहत के लिए सबसे बड़े संकट से जूझते डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों पर हमले के साथ ही उनसे बुरे बर्ताव की जैसी घोर लज्जास्पद घटनाएँ सामने आ रही हैं, उन्हें देखते हुए कानूनी प्रावधानों को सख्त करने के अलावा और कोई उपाय नहीं रह गया था। केंद्र सरकार ने महामारी अधिनियम में संशोधन करने के लिए अध्यादेश लाने का फैसला करके एक सही कदम उठाया। ऐसे किसी कदम की आवश्यकता इसलिए बढ़ गई थी क्योंकि एक तो इन घटनाओं के चलते दुनिया भर में देश की बदनामी हो रही थी और दूसरे अपने पर हमले से हैरान परेशान डॉक्टर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के बैनर तले विरोध दर्ज कराने की तैयारी कर रहे थे।
सरकार के कदम को देखते हुए उन्होंने अपने विरोध को तो स्थगित कर दिया, लेकिन केवल इतने से संतुष्ट नहीं हुआ जा सकता कि संशोधित महामारी अधिनियम में चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों पर हमले के दोषियों के खिलाफ सजा के साथ जुर्माने का भी प्रावधान किया गया है। दुष्ट तत्वों को सही सबक तब मिलेगा जब उनके दुराचरण के लिए उन्हें कठोर दंड का भागीदार बनाया जाएगा। एक ऐसा माहौल बनाने की ज़रूरत है जिससे डॉक्टरों, स्वास्थ्य कर्मियों और साथ ही सफाई कर्मियों के खिलाफ हिंसा और अभद्रता कर रहे तत्व भय खाएं। ऐसा माहौल तभी बनेगा जब राज्य सरकारें ऐसे तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई को लेकर अतिरिक्त सतर्क रहेंगी। उन्हें अपनी कार्रवाई से यह संदेश देना ही होगा कि डॉक्टरों, स्वास्थ्य कर्मियों, सफाई कर्मियों के साथ पुलिस पर हमले को किसी भी कीमत पर सहन नहीं किया जाएगा। कोरोना के खिलाफ जंग में असहयोग और अभद्रता करने पर आमादा तत्वों का दुस्साहस कितना बढ़ा हुआ है, यह इससे पता चलता है कि वे पुलिस पर भी हमला करने से बाज नहीं आ रहे हैं। वे पुलिस पर तब हमला कर रहे हैं जब वह उनकी मदद के लिए उन तक पहुँच रही है। इंदौर, मुरादाबाद के साथ कुछ अन्य शहरों में डॉक्टरों के साथ पुलिस पर हमले की घटनाओं को किसी गलतफहमी का परिणाम मानना एक भूल ही होगी। ये घटनाएं तो किसी सुनियोजित दुष्प्रचार का हिस्सा जान पड़ती हैं। इस दुष्प्रचार को रोकने की जितनी जिम्मेदारी शासन प्रशासन की है, उतनी ही समाज की भी। निसंदेह जागरूकता की कमी असामान्य आचरण का कारण बन सकती है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि डॉक्टरों और पुलिस पर हमला किया जाए। पुलिस पर हमला तो कानून के शासन पर आघात है। पुलिस को निशाना बनाने का मतलब है कानून के शासन को छिन्न भिन्न करना। महामारी अधिनियम में संशोधन सर्वथा उचित है, लेकिन उन कारणों का निवारण भी जरूरी है जिनके चलते कानून के शासन की हेठी होती है।
डिक्टेशन समाप्त हुआ। ऐसे ही प्रतिदिन आपको डिक्टेशन मिलता रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि जो भी वीडियोस हम अपलोड करें उसके नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो ये तो रही जीएमएस, कभी दैनिक जागरण, कभी हिंदुस्तान टाइम्स। और अगर आप राजस्थान हाई कोर्ट की तैयारी कर रहे हैं, विधानसभा रिपोर्टर या फिर एसएससी की तैयारी कर रहे हैं और घर बैठे अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे हैप्पी stenography से जुड़ सकते हैं। और अगर किसी कारणवश नहीं जुड़ पाते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके डिक्टेशन को लिख सकते हैं विद पीडीएफ विद outlines. तो चल चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।